कहते हैं मंजिलें उनको मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। जी हाँ, इन्हीं पंक्तियों को सच कर दिखाया इंदौर की बेटी अंकिता नागर ने। अंकिता के पिता सब्जी बेचने का काम करते हैं, जहां उनके इस काम में उनकी मां और खुद अंकिता भी पूरा साथ देती है। वहीं अंकिता पढ़ने में भी काफी होशियार है, जिसका परिणाम रहा कि अंकिता ने सिविल जज की परीक्षा को पास कर लिया। अंकिता की इस उपलब्धि पर न सिर्फ उनके परिवार बल्कि पूरे शहर और देश को गर्व है, क्योंकि जिन परिस्थितियों में अंकिता ने यह मुकाम हासिल किया वह उनके बुलंद इरादे और हौसलों का नायाब उदाहरण है। इंदौर के मूसाखेड़ी क्षेत्र में रहने वाली अंकिता नागर रोजाना आठ से नौ घंटे पढ़ाई किया करती थी। वहीं शाम को जब पिता के सब्जी के ठेले पर भीड़ ज्यादा होती थी, तब खुद अंकिता अपने पिता के साथ देने के लिए ठेली पर नजर आती थी। अंकिता ज्यादा से ज्यादा समय अपनी पढ़ाई को दिया करती थी। दिन में वह आठ से नौ घंटे रोजाना पढ़ती है, तो वहीं शाम को पिता के साथ सब्जी बेचने का काम भी संभालती थी। वहीं इसके बाद अंकिता रात को फिर पढ़ाई किया करती थी, जिसका परिणाम रहा कि सिविल जज की परीक्षा में अंकिता ने अच्छा प्रदर्शन करते हुए इस परीक्षा को पास किया। वहीं अंकिता की इस उपलब्धि के बाद उसका पूरा परिवार बेहद खुश नजर आया। अंकिता पिछले तीन सालों से सिविल जज बनने की तैयारी कर रही थी, जहां वह लगातार परीक्षा देती रहती थी। तो दो बार अंकिता का सिलेक्शन नहीं होने के बावजूद उसके माता-पिता ने उन्हें हौसला दिया, जिसका परिणाम ये रहा कि आखिरकार अंकिता ने सिविल जज परीक्षा को पास करते हुए अपना मुकाम हासिल किया। अंकिता अपनी इस उपलब्धि का श्रेय अपने माता-पिता को देती है।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.